हेलो दोस्तों, vivechana में आपका स्वागत है। Bigg Boss 15 में बीते दिन Karan Kundra ने अपने दोस्त Umar Riaz से Tejaswi Prakash के लिए सपोर्ट मांगा, जिसके बाद Umar Riaz ने उसे ठगा सा जवाब दिया। दरअसल Bigg Boss 15 के घर में इन दिनों टिकट टू फिनाले टास्क चल रहा है, जिसमें Tejaswi Prakash, शमिता शेट्टी, प्रतीक सहजपाल, निशांत भट्ट और अभिजीत बिचकुले के बीच असली रेस है। इस टास्क को चार जज यानी कि राखी सावंत, Karan Kundra, Umar Riaz और रश्मि देसाई संचालित कर रहे हैं। टीवी रियलिटी शो में बीते दिन Karan Kundra अपनी गर्लफ्रेंड Tejaswi Prakash के लिए वोट जुटाने की कोशिश में थे, जिसके लिए वो Umar Riaz को उनके समर्थन में फैसला करने की मांग करने लगे। इस पर Umar Riaz ने अपने जिगरी दोस्त Karan Kundra को बेहद ठगा सा जवाब दिया। Karan Kundra को इस दौरान Umar Riaz ने साफ कहा कि वो Tejaswi Prakash को सपोर्ट नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि वो जो फेयर होगा वही करेंगे। जहां तक Tejaswi Prakash की बात है तो बीते तीन हफ्तों में उन्होंने कुछ नहीं किया, जिसकी वजह से वो उन्हें कंसीडर करें। इस पर Karan Kundra हैरान हो जाते हैं। हालांकि वो कोई रिएक्शन नहीं देते और Umar Riaz से कहते हैं कि मैं भी फेयर होने पर ही सपोर्ट की बात कर रहा हूं। इस पर Umar Riaz हाँ कहते हैं। वहीं आने वाले एपिसोड में एक बार फिर देखने मिलेगा कि Karan Kundra और Umar Riaz Tejaswi Prakash और शमिता शेट्टी की लड़ाई में शमिता शेट्टी को ही चुनते हैं, जिससे Shamita Shetty ticket to finale task में जीतकर फिनाले वीक में पहुंचने वाली हैं। इससे Tejaswi Prakash को बड़ा झटका लगेगा। वहीं आने वाले एपिसोड में Tejaswi Prakash और Karan Kundra के बीच भी मतभेद देखने को मिलने वाले हैं, जिसके बाद वो फूट फूट कर रोती हुई भी दिखाई देंगी। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कमेंट करके बताना ना भूलें और vivechana को सब्सक्राइब भी जरूर करें, क्योंकि यहाँ मिलेंगी आपको Bigg Boss 15 से जुड़ी हर अपडेट। धन्यवाद दोस्तों।